Dhami सरकार को एक साल पूरा हो गया है, एक साल नई मिसाल, इस थीम के तहत प्रदेश भर में कार्यक्रम चल रहे हैं और हमारे साथ Dhan Singh Rawat साहब हैं, जिनके पास शिक्षा भी है, उच्च शिक्षा है और इसके अलावा स्वास्थ्य जैसे बहुत महत्वपूर्ण महकमे भी हैं। सर, एक साल किस तरीके से देखते हैं सरकार का?
देखिए, हमने घोषणा पत्र में जो जो वादे किए थे उन वादों को पूरा करने का काम हमारी सरकार ने किया है। और मैं कह सकता हूँ कि हमने युवाओं से लेके, किसानों से लेके, रोज़गार से लेके, स्वरोज़गार से लेके, स्वास्थ्य से लेके, शिक्षा के क्षेत्र कई अभूतपूर्व काम किए हैं। और सरकार का जो एक साल का एजेंडा था कि भाई हमको एक साल में ये काम करने, वो हमने उस एजेंडे को पूरा किया है। और बड़ी बात यह है इसमें कि Uttarakhand की जनता ने जिस विश्वास से सरकार हमारी रिपीट कराई थी, उस पर खरा उतरने का काम भी हमारी सरकार ने पूरा किया है। जहाँ तक रही बात विकास की, तो आपने देखा होगा कि इस बार हम लोगों ने बजट में कई नई चीज़ें लाए हैं और स्वरोजगार का बहुत बड़ा काम हम लोग अपने प्रदेश में करने जा रहे हैं। हमने ये भी तय किया इस बार कि भाई जो गरीब लोग हैं, उन गरीब लोगों की आर्थिकी और जीडीपी में उनको कैसे आगे बढ़ाया जाए, उसके लिए भी सरकार ने कई प्रकार की कार्य योजनाएँ संचालित की हैं।
सर, दो चीज़ें हैं। स्वास्थ्य को लेकर एक हमेशा ये रहता है कि पहाड़ में डॉक्टर्स नहीं हैं, शिक्षा को लेकर रहता है कि हमारे सरकारी स्कूल बंद हो रहे हैं। इस और एक साल में क्या क्या महत्वपूर्ण कदम आप लोगों की ओर से रहे?
देखिए, सबसे पहले तो मैं कहना चाहता हूँ कि देश का पहला राज्य Uttarakhand हो रहा है कि जो 2024 में हमारे यहाँ डॉक्टर सरप्लस हो जाएंगे। हमारे यहाँ पर डॉक्टरों की कमी नहीं है। हम लोग इस साल आपने देखा होगा कि कल ही हम 900 से ज़्यादा ई एन एम ओ की भर्ती करने जा रहे हैं, उनको नियुक्ति पत्र दे रहे हैं। हम लोगों ने 171 असिस्टेंट प्रोफेसर जो है अपने मेडिकल कॉलेजों में भी जो है उनको लगवाया है अभी तक। हम लोगों ने एक बड़ा काम ये किया है कि चौदह सौ सी एस सी, वो जो हमारे वेलनेस सेंटर हैं वहाँ पे जो है सी एच ओ एक एक लगाए हैं। और स्वास्थ्य के क्षेत्र में पहली बार जो है पिथौरागढ़ में मेडिकल कॉलेज बनना है, अल्मोड़ा मेडिकल कॉलेज हमारा शुरू हो गया है, उधम सिंह नगर का मेडिकल कॉलेज बनना है, हरिद्वार का मेडिकल कॉलेज बनना है, हमारा जो है नर्सिंग कॉलेज बनने हैं। और हर गांव में जितनी गर्भवती महिलाएं हैं उनके संस्थागत डिलीवरी के लिए घर से लाना और जब जच्चा बच्चा हो जाएगा घर तक छोड़ना, ये भी हमारी सरकार की तरफ से सब निःशुल्क है। दो सौ पैंसठ जांचें हमारी सरकार प्रत्येक व्यक्ति की फ्री में करा रही है। छः लाख से ज़्यादा लोगों का आयुष्मान भारत में हम फ्री का इलाज करा चुके हैं। हमारे यहाँ एयर कनेक्टिविटी में अगर कोई क्रिटिकल मरीज है और उसको अगर जिला हॉस्पिटल लाना है या मेडिकल कॉलेज में लाना है या एम्स लाना है तो हमने एयर एम्बुलेंस की भी इस बार व्यवस्था अपने राज्य में की है। और इतना ही नहीं, देश का पहला राज्य है ये जहाँ की डायलिसिस के मरीजों का इलाज फ्री में हो रहा है। एक लाख लोगों के मोतियाबिंद के ऑपरेशन फ्री में हमारे राज्य में हो रहे हैं। हमारे यहाँ पहले जो शिशु मृत्यु दर थी वो इकतीस परसेंट थी, आज हमारे राज्य में चौबीस परसेंट हो गई है और हमारा टारगेट है कि हम इसको जो है वन डिजिट पे लाएंगे।
एक अंतिम सवाल है, विपक्ष कह रहा है कि निराशाजनक कार्यकाल रहा, स्वास्थ्य सेवाएं चरमरा गई, कानून व्यवस्था चरमरा गई, अंकिता भंडारी हत्याकांड हुआ, विधानसभा में के भर्ती घोटाला और परीक्षाओं के पेपर लीक।
देखिए, आज़ाद भारत में लगभग पैंसठ साल से ज़्यादा जो है सरकार में Congress रही है और आप पैंसठ साल की भी तुलना कर लीजिए और हमारे इस छः साल की भी तुलना कर लीजिए, पाँच साल पुरानी सरकार का और एक साल नई सरकार का। मैं पिछले जब माननीय खंडूड़ी जी थे, माननीय निशंक जी थे, माननीय कोश्यारी जी थे, उसका भी वो नहीं कर रहा हूँ अभी। मैं कह रहा हूँ कि आप पैंसठ साल एक तरफ करिए और छः साल एक तरफ करिए और इसमें तुलना कर लीजिए कि किसकी सरकारों में ज़्यादा काम हुए, फिर आपको पता चल जाएगा कि विपक्ष क्या कह रहा है और हम क्या करें। देखिए, विपक्ष अब हताश और निराश है और जब आदमी हताश और निराश रहता है तो स्वाभाविक है वो उलुल जुलुल बातें भी करते रहते हैं, कुछ भी बोलने रहते हैं। विपक्ष कुछ भी बोलता है तो लोग उसको गंभीरता भी नहीं लेते हैं। तो इसलिए हमने तो भाई जो जो वादे किए थे, हमने कहा कि हम तीन सिलेंडर फ्री देंगे, हम दे रहे हैं। हमने कहा था कि हम निर्धन और गरीब बच्चों को हॉस्टल सुविधा देंगे। आज जो भी विकलांग विकलांग बच्चे हैं उनको घर में जाके पढ़ाई करने का वादा किया था, हम वो कर रहे हैं। हमने कहा था कि भाई हम फ्री का राशन दे रहे हैं, हम वो देंगे। हमने कहा था कि हम जो है लोगों को निःशुल्क जो है पाँच लाख तक इलाज कराएंगे, वो हम दे रहे हैं। तो हमने जो जो वादे किए थे लोगों से वो हम पूरे कर रहे हैं। और मैं ये कह सकता हूँ कि विपक्ष को भी इसमें हमारा साथ देना चाहिए।
स्वास्थ्य और शिक्षा मंत्री Dhan Singh Rawat का साफ कहना है कि एक साल सरकार ने हर एक क्षेत्र में काम करने की कोशिश की, काफी काम किए भी हैं, आगे आने वाले वक्त में और काम करेंगे। विपक्ष के सवाल के जवाब पर कहा कि जो पैंसठ साल थे उन पर छह साल भारी हैं। सहयोगी मनोज रावत के साथ रवि कैंतुरा, ABP Ganga, देहरादून।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।